नमस्कार, DivineHealing चैनल की Hindi Audiobook series में आपका स्वागत है। लुइस एले की best seller book you can heal your life की Hindi Audiobook मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जिसके चौथे चैप्टर पर आज हम पहुँच चुके हैं दोस्तों। इसके पहले के अध्याय आप इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर सुन सकते हैं ताकि आपको ये चैप्टर, फोर्थ चैप्टर अच्छे से समझ आ जाए। तो चलिए जानते हैं लेखिका ने चौथे अध्याय में हमें क्या सिखाना चाहा है, क्या बताना चाहा है। चौथा अध्याय, क्या यह सच है? सच मेरा कभी न बदलने वाला हिस्सा है। यह प्रश्न कि क्या यह सच या वास्तविक है के दो उत्तर हैं, हाँ और नहीं। अगर आप इसे सच मानना चाहते हैं तो यह सच है। अगर आप मानना चाहते हैं कि यह सच नहीं है तो वह सच नहीं है। गिलास आधा भरा भी है और आधा खाली भी है। यह आपके दृष्टिकोण पर निर्भर करता है। वास्तव में ऐसे अरबों विचार हैं जो हम सोच सकते हैं। हम में से अधिकतर लोग उसी प्रकार से सोचते हैं जिस प्रकार से हमारे माता-पिता सोचते थे, लेकिन हमें ऐसा करते रहने की ज़रूरत नहीं है। ऐसा कोई लिखित कानून नहीं है जो कहता हो कि हम केवल एक तरीके से सोच सकते हैं। मैं जो भी विश्वास करना चाहती हूँ वह मेरे लिए सच हो जाता है। आप जो भी विश्वास करना चाहते हैं वह आपके लिए सच हो जाता है। हमारे विचार पूरी तरह भिन्न हो सकते हैं, हमारे जीवन और अनुभव पूरी तरह भिन्न हो सकते हैं। दोस्तों, आगे लेखिका बताती हैं, अपने विचारों को जांचें। ये हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है, हमारे विचारों को एनालाइज करना, जांचना कि हम क्या सोच रहे हैं। हम दिन भर में कितने नेगेटिव विचारों के बारे में सोचते हैं और कितना पॉजिटिव सोचते हैं। तो चलिए जानते हैं लेखिका क्या बताती हैं। हम जो भी विश्वास करते हैं वह हमारे लिए सच हो जाता है। अगर आपको अचानक एक आर्थिक संकट का सामना करना पड़ता है तो किसी न किसी रूप में आपको ऐसा लग सकता है कि आप अमीर बनने के लायक नहीं हैं या आप कर्जों और ऋणों में करते हैं। यदि आप यह मानते हैं कि कोई भी अच्छी चीज़ हमेशा के लिए नहीं रहती, शायद आप यह मान लें कि ज़िंदगी आपके लिए मुसीबतें पैदा कर रही है, या जैसे कि मैं अक्सर सुनती हूँ, मैं जीत ही नहीं सकता।
अगर आप कोई रिश्ता बनाने में सफल नहीं होते, या शायद आप यह मान सकते हैं कि कोई मुझे प्यार नहीं करता या मैं प्यार के लायक नहीं हूँ, तो शायद आप अपनी माँ की तरह दबने से डरते हैं। या शायद आप सोचते हैं लोग मुझे चोट पहुंचाते हैं। यदि आपकी सेहत अच्छी नहीं है तो ऐसा सोच सकते हैं कि हमारे परिवार में सब बीमार रहते हैं, या आप मौसम के शिकार हैं, या शायद मैं दुख उठाने के लिए ही पैदा हुआ हूँ, या एक के बाद एक परेशानियाँ आती हैं, या आप में कोई और विश्वास हो सकता है। हो सकता है कि आपको खुद अपने विश्वास के बारे में पता ना हो। अधिकतर लोग वास्तव में नहीं जानते कि उनके मन में क्या चल रहा है। उन्हें सिर्फ बाहरी परिस्थितियाँ नज़र आती हैं। जब तक कि कोई आपको बाहरी अनुभवों और अंदरूनी विचारों के बीच का संबंध ना दिखाए, तब तक जीवन में आप पीड़ित रहेंगे। यहाँ पर लेखिका ने कुछ ऑप्शन दिए हैं दोस्तों, जिनमें उन्होंने समझाया है कि समस्या कैसे आती है, किस विचार से आती है। यहाँ पर लिखा है समस्या आर्थिक संकट। मान लीजिए अगर आपकी समस्या आर्थिक संकट है तो हो सकता है आपके मन में कहीं ना कहीं ये विचार हो, मैं अमीर बनने योग्य नहीं हूँ। आप ज़रूर इन ऑप्शंस के ज़रिए अपने आप को एनालाइज कीजिएगा दोस्तों कि आपके दिमाग में तो कहीं इस तरह के विचार नहीं चलते। अगला उन्होंने बताया है कोई मित्र ना होना, ये समस्या है और विचार है कोई मुझे प्यार नहीं करता। अगर आप सोचते हैं कहीं ना कहीं डीप डाउन अपने सबकॉन्शियस माइंड में कि आपका कोई अच्छा दोस्त नहीं है, तो कहीं ना कहीं आप अंदर गहराई में ये सोच रहे हैं कि कोई आपको प्यार नहीं करता। दूसरी समस्या, काम में समस्याएं, मैं उतना अच्छा नहीं हूँ, ये विचार हो सकता है आपका। अगर आपको किसी भी काम में काम को करने की समस्या आ रही है या काम न मिलने की समस्या आ रही है, तो कहीं ना कहीं डीप डाउन आपके माइंड में ये विचार चल रहे हैं कि या तो आप काम करने योग्य नहीं हैं या आप उतने अच्छे नहीं हैं। दूसरी समस्या, हमेशा दूसरों को खुश करना। इसका विचार, मैं कभी सफल नहीं होता। समस्या जो भी हो वह एक प्रकार के विचार से आती है और विचारों को बदला जा सकता है। यह सच लग सकता है, यह सच महसूस हो सकता है। ये सभी समस्याएं जिनसे हम अपने जीवन में जूझ रहे हैं, हम चाहे कितनी भी कठिन समस्या के साथ जूझ रहे हों, वह केवल एक अंदरूनी विचार प्रारूप का एक बाहरी परिणाम है। मैं फिर से इस लाइन को दोहराना चाहूँगी दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा।
यह सच लग सकता है, यह सच महसूस हो सकता है, जो हम सोच रहे हैं नेगेटिव, जो भी हम अपने बारे में सोच रहे हैं वो हमको सच लग सकता है, हम उसे सच मान के बैठ सकते हैं। ये सभी समस्याएं हैं जिनसे हम अपने जीवन में जूझ रहे हैं, जो हमारे जीवन में चल रहा है कि मुझे काम नहीं मिल रहे, मेरे जीवन में अच्छे दोस्त नहीं हैं, तो कहीं ना कहीं आप ये अपने जीवन में मान के बैठे हैं कि आप उस काम को करने योग्य नहीं हैं या आप उतने अच्छे नहीं हैं कि आपके अच्छे दोस्त बने। अपने आप को चेक आउट ज़रूर कीजिएगा दोस्त। हम चाहे कितनी भी कठिन समस्या के साथ जूझ रहे हों, वह केवल एक अंदरूनी विचार प्रारूप का एक बाहरी परिणाम है। हमारे दिमाग में जो अंदर विचार चल रहे हैं, जिसको हम सच मान के बैठे हैं, जिन विचारों को हम सच मान के बैठे हैं, पूरी श्योरिटी दे दी है हमने उनको कि यही सच है, तो वो विचार हमारे जीवन में हकीकत में प्रकट होते हैं और वैसी ही हमारी ज़िंदगी बन जाती है दोस्तों। जो हम सोच रहे हैं, हमारे अंदर जो हम सोच रहे हैं, वही हमारी बाहरी समस्याएं बन जाती है या वही हमारा बाहरी जीवन बन जाता है। मैं आशा करती हूँ कि ये आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा दोस्तों। यहाँ पर लेखिका हमें कितने सरल और सुंदर शब्दों में समझा रही हैं कि पूरा ज़िंदगी का खेल सिर्फ और सिर्फ हमारे विचारों पर निर्भर करता है, सिर्फ और सिर्फ हमारी सोच पर निर्भर करता है। अब ये हमारे हाथ में है, हमें अपने लिए क्या सोचना है, हमें अपने लिए अच्छा सोचना है या अपने लिए बुरा सोचना है। आप फिर से इस ऑडियो को ज़रूर सुनिएगा दोस्तों, ताकि ये डीप डाउन जो नेगेटिव विचार आपके दिमाग में बैठे हुए हैं उसे आप इरेज कर सकें, पूरी तरह से क्लियर कर सकें और ये सच्चाई को डाल सकें अपने दिमाग में कि जो आप सोचते हैं वही आप बन जाते हैं, वही आपकी ज़िंदगी बन जाती है। आगे लेखिका बता रही हैं, यदि आप नहीं जानते कि कौन से विचार आपकी समस्या का कारण है तो अब आप सही स्थान पर हैं, क्योंकि यह पुस्तक इसलिए तैयार की गई है कि आप वह कारण खोज पाएं, अपने जीवन की समस्याओं पर नज़र डालें, अपने आप से पूछें, मेरे कौन से विचार इन्हें जन्म दे रहे हैं, मतलब मेरे कौन से ऐसे विचार हैं जो मेरे जीवन में समस्याओं को जन्म दे रहे हैं। यदि आप चुपचाप बैठकर अपने आप से यह प्रश्न पूछें तो आपकी आंतरिक बुद्धि आपको इसका उत्तर दे देगी।
ज़रूर ज़रूर दोस्तों, अपने आप से ये प्रश्न ज़रूर पूछें कि ऐसे कौन से विचार हैं जो आपको समस्याओं की ओर धकेल रहे हैं, समस्याओं से घेर रहे हैं। बिल्कुल शांत होकर बैठ जाएं, एक कमरे में जाकर लाइट्स ऑफ कर दें, अपनी आंखों को बंद करें, एक रिलैक्सेशन पोजीशन में बैठ जाएं और सिर्फ और सिर्फ कुछ सेकंड्स के लिए अपनी आती जाती सांसों को महसूस करें दोस्तों। एक एक सांस को आते हुए और जाते हुए महसूस करें। आप पाएंगे कि आप धीरे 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 एक गहरे ध्यान में पहुंच रहे हैं और इस ध्यान में जाने पर आप अपने आप से सवाल पूछ सकते हैं कि कौन से विचार हैं जो मुझे समस्याओं की ओर धकेल रहे हैं या समस्याओं से घेर रहे हैं। तो ये एक्सरसाइज मैं अपनी तरफ से आपको बता रही हूँ, ये बुक में नहीं है, जो मैं खुद अपनी पर्सनल लाइफ में फॉलो करती हूँ। जब भी मैं नेगेटिविटी को अपनी ओर अट्रैक्ट करती हूँ, नेगेटिव थॉट्स मेरे माइंड में आते हैं, तो मैं ये प्रोसेस करती हूँ अपने लिए, अपने आप को पॉजिटिव बनाने के लिए। और मैं चाहती हूँ कि आप भी ये करें अपने आप को पॉजिटिव बनाने के लिए, पॉजिटिव रखने के लिए। हमारे जीवन में ध्यान का बहुत महत्व है दोस्तों। अगर आप ध्यान करते हैं तो उससे भी आपके जो नेगेटिव विचार हैं, थॉट्स हैं, वो कम होते हैं। मेरे चैनल पर मैंने बहुत सारी मेडिटेशन की वीडियोस डाली हुई है फ्रेंड्स, आप वहाँ से भी ध्यान करना सीख सकते हैं, ध्यान कर सकते हैं, अपने ज़िंदगी को एक नए आयाम पर लेके जा सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही। आने वाली वीडियोस में आगे की बातों को शेयर करेंगे दोस्तों, और ये वीडियोस मैं कोशिश करूँगी कि दो दिन के अंदर आपके पास पहुंच जाए, ताकि आप अच्छे से समझ सकें कि आगे लेखिका हमें क्या बता रही हैं। धन्यवाद।